देखो मान लो हम ये क्वेश्चन करते हैं कि हमारे पास 20 डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक है, उनको चार आदमियों में बांटना है, चार लोगों में बांटना है, है ना। कहा गया P1 को मिले छः चीजें, P2 को मिले चार, P3 को मिले आठ और P4 को मिले दो, ऐसे कहा गया। तो हम क्या करेंगे, देखो ट्वेंटी सी सिक्स बची फोर्टीन, फोर्टीन सी फोर बची टेन, तो टेन सी एट बची दो, टू सी टू, ऐसे हम कर देंगे डायरेक्ट, कोई समस्या नहीं। किसको कितने देने हैं हमको मालूम है, किसको कितने देने हैं ये हमको मालूम है। या ऐसे कर दें कि twenty factorial upon six factorial, four factorial, eight factorial, two factorial, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं, एक ही बात है, ये दोनों चीजें एक है। बीस चीजों में से छह पहले को दे दी, बची फोर्टीन, फोर्टीन में से फोर दूसरे को दे दी, बची टेन, टेन जो बची उसमें से आठ तीसरे को दे दी, एट टेन सी एट, जो दो बची वो दो की दो लास्ट वाले को दे दी। ठीक, अब मान लो क्वेश्चन ऐसा है कि ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक है, मान लो चार आदमियों को बांटनी है और ऐसा कहा जाए कि एक को छह मिल रही है, एक को चार मिल रही है, एक को आठ मिल रही है और एक को दो मिल रही है, है ना, ऐसे कहा जाए, मतलब एक को छह, एक को चार, एक को आठ, एक को दो। तो देखो सब कुछ यही करना है, twenty factorial, six factorial, four factorial, eight factorial, two factorial. अब इन चार चीजों का अरेंजमेंट लेना है तो कितना हो जाएगा बोलो, फोर फैक्टोरियल। ठीक है, चारों चीजें आपस में अलग अलग हैं तो फोर फैक्टोरियल। ठीक, यही सवाल अगर ऐसा है कि बीस डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक, ये एक ही बात है, ऐसा करो या ऐसा करो एक ही बात है, ध्यान देना। और चार ग्रुप में बांटनी है, चार ग्रुप में बांटनी है और एक ग्रुप को छह मिले, एक को चार मिले, एक को आठ मिले, एक को दो मिले, सारी चीजें अलग अलग हैं। तो ये बिल्कुल वही केस हुआ क्या, twenty factorial, six factorial, four factorial, eight factorial, two factorial, ऐसा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, ऐसे हमने क्वेश्चन को यहां पर किया, ध्यान दो, है ना, बिल्कुल इसको अरेंजमेंट नहीं करना, यहां पर अरेंजमेंट करना था, चार लोग अलग अलग थे, यहां चारों ग्रुप आइडेंटिकल हैं, ये बात हम मान के चल रहे हैं। अगर ग्रुप डिफरेंट कर देंगे तो वो यही हो जाएगा, ध्यान दो। ठीक, मान लो क्वेश्चन ऐसा है कि ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक है, चार पर्सन्स में बांटनी है और कहा जाए P1 को पांच मिल रही है, P2 को भी पांच मिल रही है, है ना, P3 को भी पांच मिल रही है, और P3 को छः मिल रही हैं और P4 को चार मिल रही हैं, ऐसा कहा जाए, ठीक। तो फिर वही है twenty factorial upon five factorial, five factorial, six factorial और सॉरी फोर, इसको फोर मिल रही है, इंटू फोर फैक्टोरियल, ठीक है। अब इनके अरेंजमेंट नहीं करने क्योंकि हमको मालूम है किसको कितनी मिल रही है, तो उनके अरेंजमेंट नहीं करने, है ना। हमको मालूम है इसको पाँच, इसको पाँच, इसको छः, इसको चार, तो उसके अरेंजमेंट नहीं करने। अब मान लो यही सवाल हो कि ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं और फोर पर्सन्स को बांटनी है और कहा जाए एक को पाँच मिल रही है, एक को पाँच मिल रही है और एक को छः मिल रही है, एक को चार मिल रही है, ऐसा कहा जाए तो क्या हुआ, ट्वेंटी फैक्टोरियल, ये तो यही रहेगा, five factorial, five factorial, six factorial into, अब इन चार चीजों का अरेंजमेंट करो तो क्या हुआ, फोर फैक्टोरियल और दो एक जैसे हैं अपॉन टू फैक्टोरियल, है ना। इन चार चीजों का अरेंजमेंट करो, चार चीजें हैं जिनमें से दो चीजें एक जैसी हैं तो four factorial upon two factorial, ठीक। और यही सवाल अगर ऐसे होता कि ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक, इनको फोर ग्रुप्स में बांटना है, ठीक है, इनको फोर ग्रुप में बांटना है और एक को मिल रहा है पांच, एक को मिल रहा है पांच, एक को मिल रहा है छह और एक को मिल रहा है चार, तो क्या होता देखो, ट्वेंटी फैक्टोरियल पांच मिला तो five factorial, five factorial, six factorial, four factorial. अब क्या होता, दो चीजें एक जैसी हैं तो into one upon two factorial अलग करना पड़ेगा, न्यूमरेटर में कुछ नहीं, मतलब क्योंकि चारों अलग अलग आदमी थे तो न्यूमरेटर में four factorial upon two factorial, group एक जैसे हैं तो इनमें से भी अपॉन टू फैक्टोरियल को डिवाइड करना पड़ेगा। देखो जैसे एक दो एग्जाम्पल आपको मैं और देता हूं, बात आपको और समझ में आएगी। लिखो जरा इसको ध्यान से, पहले लिखो। देखो मान लो सवाल ये है, मैं ऐसा कह दूं कि बीस अलग अलग, देखो चीजें यहां पर हर जगह अलग अलग ही हैं और पांच लोगों में बांटनी है, फाइव पर्सन्स में बांटनी है। कैसे बांटनी है कि P1 को तीन मिले, P2 को तीन मिले, P3 को तीन मिले, है ना, और मान लो इसको फाइव मिले, इसको फाइव मिले, इसको फाइव मिले और इसको मिले तीन और इसको मिले दो, है ना, ठीक है। तो फिर वही देखो क्या, twenty factorial upon five factorial, five factorial, five factorial और थ्री फैक्टोरियल, टू फैक्टोरियल, ऐसे है ना, इन सबका आपस में मल्टीप्लाई, ठीक है। ट्वेंटी फैक्टोरियल ऊपर, नीचे फाइव फैक्टोरियल, फिर फाइव फैक्टोरियल, फिर फाइव फैक्टोरियल, फिर थ्री फैक्टोरियल और फिर टू फैक्टोरियल, ठीक है, ऐसे है ना। किसको कितनी देनी है इनको मालूम है। अब मान लो सवाल ये होता कि पांच आदमियों को देनी है, है ना, मान लो बीस अलग अलग चीजें फाइव पर्सन्स को देनी है और एक को पांच मिले, एक को पांच मिले, एक को पांच मिले, एक को तीन मिले और एक को दो मिले, मान लो ऐसा कहा जाए तो क्या होगा देखो फिर यहां पर कि twenty factorial, five factorial, five factorial, five factorial, three factorial, two factorial. अब इन पांच चीजों को अरेंज करना है तो क्या हुआ बोलो, फाइव फैक्टोरियल जिसमें तीन चीजें एक जैसी हैं तो अपॉन थ्री फैक्टोरियल, है ना। बीस में से एक को पांच, एक को पांच, एक को पांच, एक को तीन, एक को दो। अब इन पांच चीजों को अरेंज करना है, इनमें से तीन चीजें एक जैसी हैं तो five factorial upon three factorial, देखो ठीक है। अब देखो मान लो यही सवाल ऐसे कहा जाए कि बीस चीजें हैं, है ना, और हमसे कहा जाए कि पांच ग्रुप में बांटनी है, है ना। मान लो देखो ऐसे क्वेश्चन किया जाए कि बीस चीजें हैं और पांच ग्रुप्स में बांटनी है कि एक को मिले पांच, एक को मिले पांच, एक को मिले पांच और एक को मिले तीन और एक को मिले दो। ये क्या लिखा, वन वन वन, है ना। तो ग्रुप है तो क्या हुआ देखो, twenty factorial, five factorial, five factorial, five factorial, three factorial, two factorial और तीन को एक जैसे चीजें मिल रही हैं तो वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल। तीन लोगों को एक जैसी चीज मिल रही है तो वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल, है ना। ऐसे देखो एक और क्वेश्चन लेते हैं। मान लो बीस चीजें हैं, ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक है।
देखो हमसे कहा जाए कि इनको छह लोगों में बांटना है, सिक्स पर्सन में बांटना है, और ऐसे कहा जाए कि एक को चार मिल रही है, एक को चार मिल रही है, एक को चार मिल रही है, ठीक है, एक को दो मिल रही है, एक को दो मिल रही है और एक को दो मिल रही है, ठीक। चार बारह और आठ बीस, बीस चीजें हैं, छह लोगों में बांटनी है। अब किसको कितनी मिल रही है नहीं बताया, तो क्या होगा देखो, twenty factorial, four factorial, four factorial, four factorial और two factorial, two factorial, two fact. अब देखो इन छह चीजों को अरेंज करना है, तो सिक्स फैक्टोरियल जिसमें तीन एक जैसी हैं अपॉन थ्री फैक्टोरियल और तीन एक जैसी हैं तो इंटू थ्री फैक्टोरियल। देखो छह लोगों में बांटनी, ये नहीं पता किसको कितनी मिलनी। अगर ये पता होता किसको कितनी मिलनी है तो ये नहीं आता। अगर ये पता होता कि P1 को इतनी, P2 को इतनी, P तो ये नहीं आता। अब किसको कितनी मिल रही है नहीं पता, एक को इतनी, एक को इतनी, एक को इतनी, है ना। तो इनको अरेंज करना, छह चीजों का अरेंजमेंट, तीन एक जैसी, तीन एक जैसी, ठीक। अब मान लो जैसे यही सवाल होता, हम ये कहते हैं यहां पर, देखो ध्यान दो, हम ये कहते कि ट्वेंटी डिफरेंट थिंग्स हैं, सिक्स ग्रुप्स में बांटनी है, है ना, और एक को चार मिले, एक को चार मिले, एक को चार मिले, एक को दो मिले, एक को दो मिले और एक को दो मिले, ऐसा है मान लो, चार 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 दो दो दो। तो क्या होता देखो, twenty factorial, four factorial, four factorial, four factorial, ठीक। फिर देखो two factorial, two factorial, two factorial. अब ये छह ग्रुप हैं, तो क्या होगा, अब ये ग्रुप जो हैं तो क्या करेंगे देखो, इनटू ये तीन चीजें एक जैसी हैं तो वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल और तीन चीजें एक जैसी हैं तो वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल, मतलब ये न्यूमरेटर वाला सिक्स फैक्टोरियल नहीं आएगा। ये सिक्स फैक्टोरियल तब आता है ये छह लोग जब अलग अलग होते हैं, ये छह ग्रुप एक जैसे, तीन को सेम चीजें, तीन को सेम चीजें, क्योंकि इसी में जो डिस्ट्रीब्यूशन है वही सेम हो जाते हैं। जब हम ग्रुप की बात करते हैं तो इसी में कई सारे डिस्ट्रीब्यूशन सेम हो जाते हैं, वो सेम हो जाते हैं क्योंकि ये तीन एक जैसी, ये तीन एक जैसी, तो इसलिए थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल से यहाँ डिवाइड करना, ध्यान दो। न्यूमरेटर में कुछ नहीं बल्कि थ्री फैक्टोरियल की तीन एक जैसी, तीन एक जैसी, इनसे हमको यहाँ पर डिवाइड करना है, ध्यान दो।
है ना। तो मतलब ऐसे हमें अपने क्वेश्चंस को करना है। मैंने कई सारे आपको एग्जाम्पल दे करके बात समझाई। देखो एक दो एग्जाम्पल और बताते हैं। जैसे मान लो हमें क्वेश्चन करना है यहाँ पर, फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पर मान लो क्वेश्चन करना है, मान लो क्वेश्चन ये है कि 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, 4 प्लेयर्स में बांटने हैं, 4 खिलाड़ियों में बांटने हैं, और ऐसे बांटने हैं कि एक को 13 मिले, एक को 13, एक को 13 और एक को 13, 13 13 मिले सबको, ठीक। तो क्या हुआ देखो 52 फैक्टोरियल, 52 कार्ड्स हैं, अलग-अलग कार्ड्स हैं, कंफर्म है, डिफरेंट कार्ड्स हैं, 4 प्लेयर हैं, चारों अलग-अलग हैं। तो एक को 13, एक को 13, एक को 13, एक को 13। अब इसने ये कहा कि एक को इतने, एक को इतने, तो अरेंज होंगे। तो कैसे अरेंज होंगे देखो, 4 चीजें हैं और चारों एक जैसी हैं, तो अपॉन 4 फैक्टोरियल। 4 चीजें हैं, चारों एक जैसी हैं, तो 4 फैक्टोरियल अपॉन 4 फैक्टोरियल। चाहे तो इसको हटा दें, है ना। अब मान लो क्वेश्चन ये होता कि 52 कार्ड्स हैं और 4 ग्रुप्स में रखने हैं, ठीक है, 4 ग्रुप में रखने हैं, और ऐसे रखने हैं कि एक को 13 मिले, एक को 13 मिले, एक को 13 मिले और एक को भी 13 मिले। एक ग्रुप में 13, एक में 13, एक में 13, एक में 13। तो क्या हुआ देखो, 52 फैक्टोरियल, 13 फैक्टोरियल, 13 फैक्टोरियल, 13 फैक्टोरियल, 13। अब ये चारों ग्रुप हैं तो न्यूमरेटर वाला 4 फैक्टोरियल नहीं आएगा, बट डिनोमिनेटर वाला आएगा, इंटू 1 बाई 4 फैक्टोरियल। ध्यान दो क्योंकि चारों ग्रुप हैं और ये चार चीजें एक जैसी हैं, ध्यान दो, है ना, ये इनमें से चारों चीजें एक जैसी हैं, इसलिए ऐसा यहां पर देखो आ रहा है, ध्यान दो, ठीक है। अगर ये चारों चीजें अलग-अलग होती तो नीचे कुछ भी नहीं आता, है ना। अगर ये चारों चीजें अलग-अलग होती, जैसे मान लो ऐसा क्वेश्चन है कि 52 कार्ड्स हैं, है ना, मान लो 52 कार्ड्स हैं और 4 ग्रुप्स में रखने हैं, ठीक है, और ऐसे रखने हैं कि एक को 20 मिले, एक को 10 मिले, 30 हो गए, एक को मिले 15, है ना, और एक को मिले सत्रह, ऐसे मिले तीस, तीस ये हो गए और बत्तीस ये हो गए, नहीं तीस और बत्तीस वो तो फिफ्टी टू हो गए, सेवन, ठीक है, तीस ये हो गए और पंद्रह सात बाईस ये हो गए। टोटल कार्ड्स कितने हो गए बोलो, फिफ्टी टू कार्ड्स हो गए, है ना। फिफ्टी टू कार्ड्स थे प्लेइंग कार्ड्स, ताश की गड्डी फिफ्टी टू कार्ड्स होते हैं और सब अलग अलग होते हैं। तो बीस दस तीस पंद्रह पैंतालीस और सात फिफ्टी टू, चार ग्रुप में बांटने हैं तो क्या हुआ बोलो, fifty two factorial upon twenty factorial ten factorial fifteen factorial. अब देखो चारों चीजें अलग अलग हैं इसलिए इंटू वन अपॉन समथिंग नहीं आएगा, चारों चीजें यहां पर अलग अलग हैं, है ना, ग्रुप्स है ना, इसीलिए चारों चीजें अलग अलग हैं तो कुछ भी अपॉन में फैक्टोरियल में नहीं आएगा, ध्यान दो। लेकिन यही अगर फोर प्लेयर्स होते तो इंटू फोर फैक्टोरियल आ जाता, क्योंकि चार को अरेंज करते, है ना। यही अगर फोर प्लेयर्स होते तो इंटू फोर फैक्टोरियल आता, इन चार चीजों को हम अरेंज करते। ग्रुप हैं और चारों में अलग अलग चीजें जा रही हैं इसलिए कुछ नहीं आ रहा। यहाँ चारों में सेम चीजें इसलिए आ रहा था, यहाँ पर तीन में सेम चीजें जा रही, तीन में सेम इसलिए थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल आ रहा था, है ना। इससे पहले ही मैंने आपको कई सारे केसेस करके दिखाए। अब ये बात आपके दिमाग में फिट हो गई होगी कि अलग अलग चीजों को इंसानों को बांटा जाए या ग्रुप में रखा जाए। इंसानों को बांटना मतलब वो अलग अलग डिब्बे हैं। जैसे हमने कहा बीस अलग अलग चीजें पांच अलग अलग डिब्बों में रखो, वो एक ही बात है। अलग अलग इंसानों में बांटना या अलग अलग डिब्बों में रखना एक ही बात है। डिफरेंट बॉक्स मान लो, इंसानों की जगह आप डिफरेंट बॉक्स मान लो, एक ही बात है। मतलब जो चीजें बांटनी है वो अलग अलग है। अब यहां पर ग्रुप एक जैसे भी हो सकते हैं और ग्रुप की जगह वो अलग अलग बक्से भी हो सकते हैं, या मान लो कह दे डिफरेंट ग्रुप, तब भी वो यही बात है। अगर वो डिफरेंट ग्रुप कह दे तो इसका मतलब वो इंसानों वाला ही केस हो गया, पर्सन्स वाला केस ही हो गया, डिफरेंट बॉक्सेस वाला केस हो गया, बात बराबर है। तो मतलब अलग अलग चीजें हैं और जहां रखनी है वो चीजें एक जैसी भी हो सकती हैं और वो चीजें अलग अलग भी हो सकती हैं। तो ये हमने यहाँ पर सीखा कि अपने क्वेश्चन को कैसे किया जाए। तो मैंने बहुत सारे आपको एग्जाम्पल दे करके अपनी बात को बताया जिससे ये बात हमारे दिमाग में बैठ जाए। देखो एक दो केसेस और कर देते हैं यहाँ पर हम, है ना। अब ऐसा क्वेश्चन हमेशा आप कर लोगे, कभी नहीं फंसोगे इसमें, हमेशा ध्यान रखना। देखो मान लो ऐसा क्वेश्चन है कि 52 कार्ड्स हैं और मान लो 4 प्लेयर्स को देने हैं, ठीक है। ऐसा कहा जाए कि एक प्लेयर को 20 मिल रहे हैं, एक को 10 मिल रहे हैं, ठीक है, सॉरी एक को 20, दूसरे को भी 20, 40, और एक को 6 और एक को 6, ऐसा मान लो है। 4 प्लेयर्स में बांटने हैं तो क्या होगा बोलो, 52 फैक्टोरियल, एक को 20 मिले, 20 फैक्टोरियल, 20 फैक्टोरियल, 6 फैक्टोरियल, 6 फैक्टोरियल, ध्यान दो 40 और 12, 52 हो गए। अब इन चारों को अरेंज करना है तो 4 फैक्टोरियल, दो चीजें एक जैसी, 2 फैक्टोरियल, दो चीजें एक जैसी, 2 फैक्टोरियल, क्योंकि किसको कितने मिलना है ये नहीं मालूम है, है ना, मतलब कौन से प्लेयर को कितने मिलना है ये नहीं मालूम, एक को इतने, एक को, तो इन चारों का नहीं। अगर मालूम होता P1 को इतने, P2 को इतने, P3 को इतने, P4 को इतने, तो ये चीज यहाँ नहीं आती। हाँ, अगर ये मालूम होता P1 को इतने, अब मान लो इसी सवाल में ऐसे कह दें कि 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, 4 प्लेयर्स को बांटने हैं और P1 को मिले 20, P2 को मिले 20 और P3 को मिले 6 और P4 को मिले 6, तो क्या होगा 52 factorial upon 20 factorial, 20 factorial, 6 factorial, 4 factorial, ऐसे हो जाएगा। ये एक्स्ट्रा चीज यहाँ पर नहीं आएगी, ध्यान देना, ठीक। और अगर मान लो यही सवाल ग्रुप के लिए होता, मान लो यही क्वेश्चन ऐसे होता कि अगर हम ये कार्ड्स 4 ग्रुप में रख रहे हैं, जब भी हम ग्रुप कर रहे हैं तो समझ जाना आइडेंटिकल ग्रुप है वो। जैसे अगर मान लो वो ग्रुप को डिफरेंट करना होगा तो लिख देगा डिफरेंट ग्रुप, फिर वो यही केस हो जाएगा। मान लो ये क्वेश्चन है, 52 कार्ड्स हैं और 4 ग्रुप्स में बांटने हैं, है ना, और एक ग्रुप को 20 मिले, एक ग्रुप को 20 मिले, एक को 6 मिले और एक को 6 मिले, तो क्या होगा देखो 52 फैक्टोरियल, 20 फैक्टोरियल, 20 फैक्टोरियल, 6 फैक्टोरियल, 6, दो को सेम चीजें गई हैं तो वन अपॉन टू फैक्टोरियल, इन दो को सेम चीजें गई हैं तो वन अपॉन टू फैक्टोरियल, है ना। न्यूमरेटर में कुछ नहीं, 4 ग्रुप है ना इसीलिए तो 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल से यहां हमको डिवाइड करना पड़ेगा, ध्यान दो। तो ये सवाल अब आपके दिमाग में अच्छे से बैठ गया होगा, ऐसे किसी भी सवाल में अब तुम कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे, ध्यान देना, ठीक है। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिखो जरा बच्चों ध्यान से इसको।